किसी ने अभी तक ये सुध नहीं ली है कि इतने लोगों को बेघर किया जाएगा, ये कहाँ रहेंगे, इनके खाने पीने की व्यवस्था क्या है। पचास साठ हजार की आबादी इन्हें दिखाई नहीं दे रही, तो हमें तो लगता है कि हमारी जिंदगी तो जानवरों से भी बदतर हो गई है। हमारा कोई नहीं तो हम भी किसी के नहीं।
मेरे हाथ में इस वक्त एक शादी का कार्ड है, 20 जनवरी की शादी है, 22 को रिसेप्शन है, हसन सिद्दीकी और जैनब की शादी। लेकिन इस शादी पे इस वक्त काले बादल छाए हुए हैं। मेरे दाहिनी तरफ आप देखेंगे तो कार्ड का, इनविटेशन कार्ड का अंबार लगा हुआ है, लेकिन इन इनविटेशन कार्ड्स को इस वक्त नहीं बांटा जा रहा है। वजह यह है कि Haldwani के बनभूलपुरा में जहां जिस घर में ये कार्ड रखे हुए हैं, जहां ये शादी होनी है, उस पर और इस पूरे मोहल्ले पर बुलडोजर का साया छाया हुआ है। और अगर सुप्रीम कोर्ट से राहत नहीं मिलती है तो यहां रह रहे लगभग पचास हजार लोगों को, चवालीस सौ घरों को बुलडोज करने का खतरा बढ़ जाएगा। हमारे साथ हैं आ, हसन सिद्दीकी साहब के पिता मतीन सिद्दीकी। आप ये बताएं कि शादी की तैयारियों को क्यों होल्ड पे रखा हुआ आपने?
नहीं, निश्चित रूप से देखिए, हम लोग सामाजिक लोग हैं, जनप्रतिनिधि भी रहे हैं, लोगों से जुड़ाव है हमारा, मोहब्बत है लोगों की, तो जाहिर सी बात है हमारा तो इसीलिए हमने ये होल्ड पर रखा है कि जहां इतनी बड़ी तलवार अतिक्रमण के नाम पर लोगों के गर्दन पर लटक रही है, हमारा तो मानना सीधा सीधा यह है कि अगर एक भी घर अगर इस अतिक्रमण के नाम पर टूट गया तो हम तो शायद अपनी खुशी मना नहीं पाएंगे। तो इसीलिए हमने इसे होल्ड पर रखा है। हमें उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट से हमें राहत मिलेगी और राहत मिलेगी तभी हम इस प्रोग्राम को कर पाएंगे। और खुदा ना खास्ता, खुदा ना खास्ता एक परसेंट नहीं मिलता, एक घर भी कहीं टूटता है तो जाहिर सी बात है किसी के गम में हम अपनी खुशी मना नहीं पाएंगे, इसीलिए हमने इन कार्डों को होल्ड पर रखा है।
तो अब्दुल मतीन जी, आप पिटिशनर भी हैं इस पूरे केस में, है ना, आ, सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन मैं ये जानना चाहता हूं कि जिस घर में हम लोग बैठे हुए हैं, आ, ये कब से है? क्योंकि एनक्रोचमेंट का आरोप है आप लोगों पे, ये आरोप है कि आप लोग, आपने और यहाँ पे चवालीस सौ जो घर हैं उन्होंने रेलवे की जमीन पे कब्जा कर रखा है।
नहीं, देखिए, निश्चित रूप से हम लोग, मेरी पैदाइश इसी घर की है, तिरसठ साल मेरी उम्र हो गई है, मेरे फादर भी उससे पहले से यहाँ रहे होंगे।
हम्म,
और जहां तक इनका मामला है, दो हज़ार सोलह में ये डिमार्केशन रेलवे ने किया था, जिसमें ये इस मकान के बाहर सड़क पर खंभे लगा दिए थे रेलवे ने, जिसमें उस वक्त की मौजूदा गवर्नमेंट ने उस डिमार्केशन का हाई कोर्ट में हलफनामा दिया है कि डिमार्केशन गलत किया गया है, ये जगह रेलवे की नहीं है, जगह सरकार की है।
हम्म, हम्म,
लेकिन आज मौजूदा दो हज़ार बाईस में जब इस पर हियरिंग होती है तो उस हलफनामे को, एफिडेविट को दरकिनार करके मौजूदा वकील जो सरकार के होते हैं वो कहते हैं कि नहीं, ये जमीन हमारी नहीं, रेलवे की है, तो उसे मान लिया जाता है। और जो इन राइटिंग हलफनामा दिया गया, उसे दरकिनार कर दिया गया। तो बहुत सारे तथ्य ऐसे हैं जिन्हें छुपाया गया।
तो आपका पक्ष नहीं सुना गया?
और निश्चित रूप से ये सुना क्यों नहीं गया, सुना तो गया लेकिन उस पर अमल नहीं किया गया।
हम्म। अमल नहीं किया गया।
तो हमारा वही उसी उन सारी चीजों को लेकर हम सुप्रीम कोर्ट गए हैं और हमें इस बात की उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट उन सारी चीजों को संज्ञान में लेगा और हमें सुप्रीम कोर्ट से हर हाल में रिलीफ मिलने वाला है।
ठीक है, आप समाजवादी पार्टी के नेता भी हैं, इस लिहाज से मैं सवाल पूछना चाहता हूं कि जब 2021 में उत्तराखंड सरकार ने नजूल नीति को लागू किया यहाँ पे, तो फिर इस इलाके में रहने वाले आप जैसे लोगों ने उस उस नजूल नीति का फायदा क्यों नहीं उठाया? ये सवाल इसलिए क्योंकि बहुतायत में लोग मान रहे हैं कि एनक्रोचमेंट है, लेकिन वो नजूल की जमीन पे एनक्रोचमेंट है, रेलवे की जमीन पे नहीं।
नहीं, अब देखिए बहुत सारी प्रॉपर्टी इसमें है जो पट्टे हैं जिन लोगों के, और पट्टे के अलावा जो शत्रु प्रॉपर्टी होती है, एनिमी प्रॉपर्टी है, वो भी है लोगों के पास।
एनिमी जी।
जो लोग फ्री होल्ड करा चुके हैं उन लोगों को भी इस, इसकी जद में ले लिया है। तो फिर फ्री होल्ड होना ना होना एक सेकेंडरी चीज है। सबसे मेन इसमें लड़ाई यह है कि जमीन रेलवे की है या नहीं है। भैया अगर नजूल खत्म भी हुआ है तो ये लड़ाई सरकार से है, नगर निगम से, रेलवे का तो इसमें कोई मसला नहीं होना चाहिए। तो हमारा यही मानना है कि इसमें सारे तथ्य छुपा कर बाईपास करके आदेश किया गया है और इससे उम्मीद है हमें कि कहीं ना कहीं हमें सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ तो मिलेगा ही। और लेकिन जहां तक यहाँ के स्थानीय प्रशासन और प्रदेश सरकार का मामला है तो ये बिल्कुल मूक दर्शक बनी हुई है। अगर इन्होंने अपना पक्ष मजबूती के साथ हाई कोर्ट में उस न्यायालय में रखा होता तो आज ये स्थिति नहीं होती। हम भी ये कहते हैं कि रेलवे शहर का विकास होना चाहिए। रेलवे को जितनी, आज भी अफसोस की बात यही है कि रेलवे के पास कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, कोई प्लानिंग नहीं है कि उन्हें किस चीज के लिए इतनी बड़ी जमीन चाहिए। कोई प्लानिंग नहीं, कोई रिक्वायरमेंट नहीं उनकी। हम तो ये चाहते हैं जितनी आपकी प्लानिंग है, रिक्वायरमेंट है, आप क्या करना चाहते हैं इस रेलवे स्टेशन के पास, उतनी जमीन आप रिक्वायर कर लीजिए और उसके बाद जो लोग भी उसकी जद में आते हैं उनका रिहेबिलिटेट कीजिए पहले, उसके बाद हटा दीजिए, उसके बाद आप जमीन ले लीजिए। अब इतनी बड़ी आबादी आप हटाने जा रहे हैं, ना तो प्रशासन ने ना प्रदेश सरकार ने, किसी ने अभी तक ये सुध नहीं ली है कि इतने लोगों को बेघर किया जाएगा, ये कहाँ रहेंगे, इनके खाने पीने की व्यवस्था क्या है, इनके कहाँ जाएंगे, सड़कों पर पड़े रहेंगे, ठंड में मरेंगे, जिएंगे, इसमें गर्भवती महिलाएं हैं, तमाम पैरालिसिस के मरीज हैं।
तो सवाल और इसी वजह से प्रदर्शन भी हो रहे हैं।
जी जी, निश्चित रूप से जब बे, बेघर होना है तो आदमी को प्रदर्शन नहीं करेगा तो क्या होगा, एक चिड़िया का घोंसला भी टूटता है तो वो भी जो उसका घोंसला तोड़ता है उससे लड़ जाती है, चाहे भले कितने बड़ा सांप क्यों ना हो, ये तो जीते जागते इंसान है।
तो फिर जी।
और फिर सरकार से मुझे तो इस बात पर हैरत है कि केंद्र सरकार भी और प्रदेश सरकार भी था जानवरों की इतनी परवाह कर रही है कि गौ माता के लिए जगह जगह गौशालाएं बनाई जा रही हैं, आवारा पशुओं के लिए रहने के लिए व्यवस्था, उनके घरों की व्यवस्था की जा रही है, चाहे कुत्ते हैं चाहे और जानवर हैं, लेकिन आज ये पचास साठ हजार की आबादी इन्हें दिखाई नहीं दे रही। तो हमें तो लगता है कि हमारी जिंदगी तो जानवरों से भी बदतर हो गई है। हमें दो नंबर का क्या, हमें तो बिल्कुल गिरे हुए स्तर का इन्होंने नागरिक बनाकर रख दिया है। और यही सब सारे हालात पैदा हो जाएंगे तो हम लोग मजबूर हैं फिर किसी ना किसी बात के लिए कि जब हमारा कोई नहीं तो हम भी किसी के नहीं।